मैं सबसे पहले अपनी ग्रामीड विधान सवा की सभी भेन भाईयों को वहां की जनता को वहां की संगठन की लोगों को वहां के अपने मंदल अत्यक्षों को बूत अत्यक्षों को बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूं धन्यवाद करती हूं कि उन्होंने अथ्यक प्रयास और मेहनस से मुझे बिधायक बनाया है और अभी होली का पर्वे कल से शुरू हो जाएगा मैं होली के पर्व पर सभी भेन और भाईयों को अपनी ग्रामिण बिधायक सभा की सभी जनता को बहुत-बहुत शुबकामनाय देती हूं होली एक उलाज का पर्व है एक खुशी मनाने का पर्व है एक रंगों का पर्व है जो हमारे जीवन में नहीं नहीं खुशियां लेके आता है ऐसी होली हम लोग दो दिन तक मनाएंगे और ये खुशियां हमारे जीवन में निरंतर बनी रहें इश्वर हमारे उपर अपनी क्रपा बनाई रखे, पूरी ग्रामीर विधान सवाब पर अपनी क्रपा बनाई रखे, ठाकुर जी महराज, हमारे बावा घासी, चाहे टोरा मा देवी, सभी की क्रपा हमारे उपर बनी रहे, मैं अपने सभी बैनों और भाईयों को होली की हारदिक शुक्तामनाई देती हूँ, और यही प्रात्ना करती हूँ, के होली का ये तोहार, रंगों का ये तोहार, आपके जीवन में नई-नई खुशिया, नई-नई उमंग, और नई-नई बाते लेके आए, जिसे आप लोग जय ही जय भाला